आज हम कच्छाद्रस में समानतस्रेणी की प्रस्णावने 55 लोगों को पढ़ने जारे हैं जिसमें प्रस्णत्रमान साथ भूगा महल करेंगी उस एकिन का मतलब अर्फमाटिक प्रोग्रेसियन का याने समानतस्रेणी का 31 पज़ को ग्याद करना है उस समानतस्रेणी का 31 पज़ को ग्याद करना है जिसका 11 पज़ अर्फित दिया है और 16 पज़ तरहततर है सबसे पहले इसको हलकर से समय हम समानतस्रेणी का एनोगे पज़ का का मिला लिखेगे समांत असरेणी का ईनियम औप गजञी हं असले सोगता है A N अगरावली से A धन A एक गोड़ी दी के बड़ा यहां अगर दियुंदे तो हम पासे हैं हमारे पास A अरखा सामातर सेंडिंग का पहला पत A अरखा पदो की संख्या D अरखा दो लगतर पदो की मंदे का अंदर A N वा पत समातर सेंडिं का 11 पत क्योंकि क्या दिया है समातर सेंडिं का 11 पत याने की A 11 अका मां दिया है कितना 38 कहने का मतलब है यहां अनका बांदे कि इन मालों को जब हो समीतरण में रखेंगे तो यह समीतरण होगा A N याने 11 बाप ज़े 38 A का मान पता नहीं A N याने 11 अब एक गोड़ेंटी 11 में से एक को बठाएंगे 10 बचला हमारे पास 28 बराबरे से A धन 10 बी यह जो पर है इसको हम दैवाएंगे पक्षांदर कर लें पुरे बदों को दैवाएंगे पक्षांदर करते हैं तो समीतरण के किसी भी मानन को परिवरता नहीं आप और इसको हम समीतरण नहीं एक है उना दूसरी सर्थ देए तो दूसरी सर्थ में निखा है समान्दा सर्थ का सोलवाबर दूसरी उसी सर्थ पहली सर्थ में समान्दा सर्थ का ग्यारवबर दढ़तीस था और उसी सर्थ में समान्दा सर्थ का सोलवाबर याने एसिस्टीन वालावबर दढ़ता है कहने का मतला यान दढ़ता है ए ए तरहतर के बराबर ए याने तहला बद ए याने सोल वाबद एन का मतला सोला ये गोले पूटी तरहतर बराबर ये से ए धान सोला ले से को गटा है कि ये को पंदर रड़ी यहां भी दूरे पर को दायलाई पक्षांतर ये आसकता है इस से माने को विजशे संतर नहीं आएगा और ये सम्हीं करें मुझे ऐसा बन जाएगा ए धान पंदाडी बराबर इस दो तरहतर ये सम्हीं करें दो सावजी से समझने का प्यासतर हो जहां पर A और D आये यदि महां पर X और Y आते तो ये की सम्हीं करें कुछी स्प्रताव से फेज X धन 10Y बराबिल से 30 और दूसरा समिकन A धन 15 D 16 में से इको भटाया ये मांना किया तो A की जहाँ पर X और D की जहाँ पर लेकर निहाँ आते तो ये इस प्रकारते दो चरों के ये उपर समिकन का परिवड़ित रूप है अंता सिर्फ इतना है कि यहाँ पर A और D है और पिछले दिकाई में हमने X और Y पड़े जैसे मांना करते दिक बिल्कुल खीक वैसे ही हम यहाँ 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 करेंगे हम क्या करते हैं समीकरण दो मेंसे समीकरण एको घठा देंगे सबसे पहले हम यहाँ समीकरण दो मेंसे समीकरण एको जब समीकरन 2 में से समीकरन 1 को हम घटाते है तो समीकरन 2 को यहाँ से देखे समीतर हैं दो हमारे पास है एग हना पंदराटी बराबरी से तरह कर रहे हैं इसका मतलब है यहां हमने जो हम जितनी विलियों को हुँ जानके थे प्रतिष्थापन, विलोपन, वजबुनन, पारावर्ण उसमें हमने यहां विलोपन भी दीखा उप्योग कर रहे हैं क्यों क्योंकि समीतर है और दो दोनों में हमसे देखे तो एक आगे एक एक उनांग है जब हम जटाएंगे तो निस्तितने धन रिभी में बदल जाएगा और एसे एक पूर्ण का घट जाएगा एसे एक पूर्ण का यहां घट जाता है और पंदराटी में से दरस दीखो घटाने पर मानाएगा पांच दीख तरातर में से हम अरतिस को घटाएंगे तो कंडिशन कुछ इस प्रकार की होगी हमारे पार तीरा में से आणिके पांच उधार की वाकिस साथ में से जब चार को घटाएंगे तो हमरे पांद बच्छे के ती माना गया डी बदानी से यह इपर अपनी देरे दी बदानी से 25 बटे पांट याने 15 ता पैंटीस तो हमरे पास सारवन दर दी का मान गया साथ D कमाना रसाथ इसको हम किसी भी एक समीकरण में रखते मालिव सुझी कमान रखते समीकरण D बराबरी से साथ रखने हैं समीकरण A में जब D के बाले को हम साथ रखते हैं तो कंडिशन हमा रखते पस आएगी 1500 लिएन दस दुनिस साथ बरापुती से अड़तीस दस दिस साथी सत्तर ये सत्तर दाहीन दन जाएगा तो अड़तीस में से सत्तर घट जाएगा 28 में से जब 70 को बढ़ाएंगी तो मान भीसों मिलेगा एका और एक नामन्या पर मिलेगा रेन 22 हमारे पाथ समांतर सर्णी में सारवंतर भी आ गया और समांतर सर्णी का समांतर सर्णी का इक पिस्वपद समांतर सर्णी का इक पिस्वपद सुत्र हमारे पास नहीं होगा ए एन बराबरी से ए धान एन ने एक निए दे ए रड़ी वन बराबरी से ए मतलग पिस्वपद रेन 22 धान 31 पिस्वपद ने कर ला है 31 रेन एक डी का मान है साथ 31 बराबरी से रेन 32 31 में से एक को बटाएंगे 30 बचेगा 30 में साथ करना परेंगे 210 बचेगा अब यदि हम 210 में से 32 को बटाएंगे तो 180 बचता है प्रिश्टरी के से एस समात्पस्रेणी का जो 31 बटाएंगे 31 बटाएंगे वो हमको बटाएंगे 180 हमारे पास समात्पस्रेणी के दो पर्दिये एक 11 बटाएंगे थारगी एक सोलवापत दिया था करता हमने इस फारमिले में उन मानों को रखकर दो समीकरण बन ये दोनों समीकरण पिछली काई में दो ज़रों के इस पर समीकरण की भाती बनते हैं उसको हम ने यहां पर विलोपन विदी का उप्योग किया आप चाहे तो प्रतिस्तापन ये वजब उन विदी का उप्योग करते हुए भी मान निकलते तो ए और दी के मान इतने ही निकलते ए और पहला पर दी और सारवंतर जब दूनों ग्यात हो जाए तो समान को से निकलते इस वापत निकलने में उप्योपी से समस्य नहीं है उम्मिन ने आज कही प्रस्णा आपको समझने होगा धन्यवाद सिस आगे अले करेंगी